Hello students, this is VIDEO NO. 7 of alternating currents और हम कुछ AC circuits को सॉल्व करेंगे। अब AC circuits का मतलब हुआ एक ऐसे सर्किट जिसके अंदर तीनों सर्किट एलिमेंट्स इन्वॉल्व होंगे, तीनों हो या दो हो या कोई एक हो, बट सोर्स आपका AC source होगा। सोर्स आपका Vm sine omega t plus minus phi होगा। तो फिर वहाँ से हम सारी कैलकुलेशंस करना सीखेंगे। मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ कोई अपनी मर्जी की और उसकी कैलकुलेशंस करके आपको सिखाऊँगा कि किस तरह से आप डिफरेंट डिफरेंट जो जो चीजें आप कैलकुलेट कर सकते हो ना उसके अंदर मैं सब डिस्कस करूँगा। This is a very interesting problem जिससे आपका कॉन्सेप्ट और थोड़ा बिल्ड होगा, जिसको आप अंडरस्टैंड न्यूमेरिकल्स के थ्रू ही कॉन्सेप्ट बिल्ड होते हैं। आप देखोगे अभी क्या। This is the first problem. इसके अंदर मैंने आर एल सी तीनों ले लिए हैं। यही प्रॉब्लम सिर्फ आर एल के लिए भी आ सकती है, यही प्रॉब्लम सिर्फ आर सी के लिए भी आ सकती है। एक जर्नल प्रॉब्लम है ये जिसके थ्रू मैं मेजॉरिटी चीज़ें आपको क्लियर करने वाला हूँ। फिर वेरिएशंस तो न्यूमेरिकल्स के अंदर आपको पता ही है कितनी भी क्रिएट की जा सकती हैं, लेकिन this is a basic problem जिससे आपकी काफ़ी कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। ठीक है, सबसे पहली बात, आपको वोल्टेज दी हुई है, आपको सर्किट एलिमेंट्स दिए हुए हैं। सबसे पहला काम ऑब्वियसली ये जितनी मैंने चीज़ें लिखी हैं ये सब आपने निकालनी है इसके अंदर। ठीक है, ये सब चीज़ें निकालनी है। निकालने के से पहले एक बात और बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ हम IT निकालने के बारे में सोचेंगे। IT निकालने के लिए पहली फर्स्ट एंड फोरमोस्ट थिंग जो आपको याद होनी चाहिए ना वो ये है कि हेनरीज और फैरेड्स का एटलीस्ट इन सर्किट्स में कोई काम नहीं है। हेनरीज और फैरेड का कोई काम नहीं है। सबसे पहला काम मैं निकालूँगा एक्सएल, फिर निकालूँगा एक्सी और फिर निकालूँगा जेड। ये तीन चीजें मुझे सबसे पहले क्वेश्चन के अंदर जरूरत पड़ती है नॉर्मली। ठीक है, एक्सएल कितना होता है? Omega L. Omega L कहां है भाई? ओमेगा एल, ओमेगा कितना है? 314 मल्टीप्लाइड बाय एल, एल कितना है? 20 into ten raise to power, 20 into ten raise to power minus three. It comes out to be 62.8। देख लो 62.8, 628 एक zero into ten raise to power नहीं, 6.28, 6.28 ओम्स। एक्सएल के यूनिट्स क्या होते हैं? ओम्स। तो ये मेरा 6.28 ओम्स आ गया। तो एक्सएल की वैल्यू आ गई आपकी 6.28 ओम्स। ठीक है, ओमेगा एल करके तो हम लिख देते हैं उसको ऐसे।
ठीक है, ओमेगा एल अपने नोट भी कर लिया, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया भाई एक्सएल जो आया वो 6.28 ओम्स आ गया, fine. XC one upon omega C, ठीक है, वन अपॉन ओमेगा सी, आप देखो वन अपॉन ओमेगा सी लिख रहा हूँ, देखना कैसे लिख रहा हूँ, हाँ? पहले लिख दो वन अपॉन ओमेगा सी, फिर जब वन अपॉन ओमेगा सी लिखा तो फिर मैं क्या लिखूँगा, ten raise to power six divided by ten raise to power six divided by two hundred into three hundred fourteen, ठीक है, ten raise to power six divided by two hundred into three hundred fourteen, तो टेन रेज टू पावर सिक्स ये आ गया आपका 15.92 ओम्स। एक्सी की वैल्यू आ गई आपकी 15.92 ओम्स, ठीक है, ये वाली वैल्यू भी आप लोग याद रख लो, 15.92 ओम्स, ठीक है, तो ये भी लिख देते हैं यहाँ 15.92 ओम्स। ये सारी कैलकुलेशन मैंने आपको करके दिखा दी और यहाँ पे लिख दिया 15.92 ओम्स, ठीक है जी, ये भी पता चल गया यहाँ से फॉर्मूला लगा के। Z बड़े अच्छे से हमें फॉर्मूला याद है, under root of R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर, ठीक है, एक्सएल माइनस एक्सी का होल स्क्वायर, ये इसका फॉर्मूला बनेगा, ठीक है। तो मैं लिख रहा हूं यहां क्या बना, आर स्क्वायर यानी 5 का square plus XL 6.28। अच्छा, एक और चीज सामने सामने दिखाई दे रही है यहां पे, अगर आपको कॉन्सेप्ट याद हो तो, एक्सी बड़ा है एक्सएल से, एक्सी जब बड़ा होता है एक्सएल से इन आरएलसी सर्किट, तो आपको बड़े अच्छे से मालूम है कि ये सर्किट कैपेसिटिव हो गया, CAPACITANCE डोमिनेंट होगी। यहाँ CAPACITANCE क्या करने की कोशिश करती है, करंट को लीडिंग बनाने की कोशिश करती है, करंट यहाँ लीड करेगी वोल्टेज को, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया, करंट यहाँ लीड करेगी। अब मैं आपको कैलकुलेट करके भी बताऊंगा, एग्जैक्ट बताऊंगा कितना लीड करेगी, वो अभी हम कैलकुलेट करेंगे, सब कुछ आपको सब दिखेगा, ठीक है। तो ये आ गया 5 का square plus 6.28 minus 15.92 square, ये आ गया। इसकी कैलकुलेशन करता हूं मैं, ये आ गई कैलकुलेशन इसकी 10.85 ओम्स, ठीक है। एक्सएल भी निकाल लिया, एक्सी भी निकाल लिया और जेड भी निकाल लिया। तो ये सारी वैल्यूज़ हमारे पास आ गई। हमने सारी वैल्यूज़ को याद रख लेना है क्योंकि अब मेरे को इसको इरेज करना पड़ेगा, फिर हमें आगे बढ़ना है, ठीक है। तो ये सारी वैल्यूज़ हमारी आगे एक 6.2, अब नहीं मुझे ज़रूरत ही नहीं है, मुझे जेड की ज़रूरत थी नहीं, ये भी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो एक्सएल कितना आ गया 6.28 ओम्स, एक्सी कितना आ गया 15.92 ओम्स, फिर उसके बाद जेड आ गया आपका 10.85 ओम्स, ठीक है। अब इसके आगे कैलकुलेशन करते हैं। पहला स्टेप हमें यही ज़रूरत होती है, जैसे कि हमें सोर्स दिया हुआ था, सोर्स क्या दिया, सोर्स के बारे में भी बात मैं यहीं पे करता हूँ इसी पेज पे, क्या कि आपको वोल्टेज कितनी गिवन है, आपने वी पता कौन सा लिख लेना है, अब आरएमएस वैल्यू लिखनी है आपने, वी पता कितना है 100 ओम्स, 100 वोल्ट, कैसे आया hundred? One forty one divided by root two करो, यही आएगा, ठीक है। One forty one divided by root two, R M S value होती है V M upon root two, तो V M upon root two करोगे तो ये आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर कितना आया, हंड्रेड वोल्ट, ठीक है। हंड्रेड वोल्ट आ गया। वी जेड आपके पास है, वी अपॉन जेड करोगे तो आई मिलेगा। ये कहानी है इसकी सबसे पहली इंपॉर्टेंट, क्या कि वी अपॉन आई करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, जेड। तो वी अपॉन आई करके जेड मिल जाना है। तो इस तरह से ये कैलकुलेशंस करनी है हमने, नथिंग is difficult here. मैं सारी कैलकुलेशंस आपको अभी करके दूंगा, कुछ इन्फॉर्मेशन के साथ हम आगे आगे बढ़ते जाएंगे, आपने घबराना बिल्कुल नहीं है, ठीक है। मैं आपको सब चीज़ें बताऊंगा, एक एक चीज़ खोल के इस क्वेश्चन को पूरा अच्छे से करके एक एक कॉन्सेप्ट को लेना कि इसके अंदर क्या क्या चल रहा है, मैं आपको बता रहा हूँ, कैलकुलेशंस कैसे की जाती हैं, इसको हमने सीखना है, ठीक है। तो जेड वी कितना निकाल लिया हमने, हंड्रेड ओम्स, जेड हमारे पास कितना है, ten point eight five ohms, ठीक है। तो अब देखो, देखो वी और जेड मेरे पास थे, मैंने V upon Z, V upon Z करो तो क्या मिलता है AC CIRCUITS में, आई मिलता है आपको। अब आप ये समझो बात को कि जो वी है, जो आई है, जितनी वोल्टेजेस और करंट्स हैं, इंपिडेंस नहीं बोल रहा हूं, इंपिडेंस नहीं बोल रहा हूं, जितने, जितनी वोल्टेजेस और जितनी करंट्स हैं, जितनी वोल्टेजेस और जितनी करंट्स हैं वो सबकी सब साइनोसाइडल है। मैं आऊंगा इस पे, मैं सारा डिटेल दूंगा आपको कि किस तरह से कैसे कैसे कहां कहां पे साइनोसाइडल वेव फॉर्म्स होंगी, ये सारी इंफॉर्मेशन अपने पास रखना। This is a very very important thing कि अगर आपके दिमाग में घुस गया तो फिर आपको इसकी प्रॉब्लम नहीं आएगी कभी भी, ठीक है। तो वी आ गया, जेड आ गया, आई आ गया, लेकिन आई अब आप देख रहे हो क्या लिख रहे हैं हम, 9.22। अब 9.22 का मतलब क्या हुआ, ये इसकी आरएमएस वैल्यू है। अभी आरएमएस, क्योंकि हमने वी भी आरएमएस लिया ना, तो इसलिए आई जो हमने निकाला इधर से वो क्या निकलेगा, आरएमएस, ठीक है। इसलिए IT किसके बराबर बना, अगर साइनोसाइडल वेवफॉर्म में की टर्म्स में लिखना है तो मैं लिखूंगा, आपको समझ आ जाएगा। 9.22 अंडर रूट टू, ध्यान देना प्लीज, अंडर रूट टू अभी नहीं मैं लिख सकता, सॉरी सॉरी अभी नहीं लिख सकता क्योंकि मुझे एंगल नहीं मालूम अभी। एंगल मैं निकाल के दिखाता हूँ आपको, एंगल मैं निकाल के दिखाता हूँ आपको। आपने ध्यान देना मेरी बात पे, एक, एक मेरी बात पे ध्यान देना। देखना इंपिडेंस ट्राइंगल बना रहा हूँ मैं यहाँ, मैंने बोला था ना इस क्वेश्चन के थ्रू मैं बहुत कुछ क्लियर करूंगा आपको। देखो ये इंपिडेंस ट्राइंगल मैंने बनाई, मुझे मालूम है ये वाला एंगल फाई होता है, ये वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल होता है, लेकिन ये जेड से भी मुझे मिल जाता है। जेड की वैल्यू आपके पास 10.85 है, बिल्कुल है 10.85 है। फिर उसके बाद आर की वैल्यू कितनी है आपके पास, आर की वैल्यू 5 है। ये क्या होता है, ये एक्सी माइनस एक्सएल है। क्यों यहाँ पे एक्सी माइनस एक्सएल क्यों आ रहा है, क्योंकि आपने, क्योंकि यहाँ पे एक्सी बड़ा है और ये कितना होता है, ये आप आरएलसी सर्किट पढ़ो आपको दिख जाएगा। वहां पे हमने एक्सएल माइनस एक्सी लिखा था क्योंकि हमारा एक्सएल वहां पे हमने बड़ा लिया था, यहाँ पे एक्सी बड़ा है और इसलिए ये आंसर आएगा 9 पॉइंट सब्ट्रैक्ट करके nine point nine point six four, nine point six four, ये सारे ओम्स हैं, ओम्स ओम्स ओम्स। अब बताओ फाई आपको पता चला या नहीं? फाई क्या होता है? ये जो फाई मैं निकालने जा रहा हूं ये क्या है? ये वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल है, ये वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल है। यहां से मुझे पता चलेगा। मैं इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, ये जो चीज आपको बताई है थोड़ी सी ध्यान देना मुश्किल है, लेकिन आपको समझ आनी चाहिए, ठीक है। लेकिन ये आ गया। अब मैंने क्या निकाला यहां से, फाई। फाई आप लगाओ ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री लगाओ, टेन इनवर्स कुछ भी कर लो, कॉस इनवर्स कर लो। कॉस मैंने आपको बोला था कॉस फाई हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो कॉस ही करते हैं। कॉस फाई मैंने बताया था आर बाई जेड होता है, five upon ten point eight five, ये आ गया five upon ten point five divided by ten point eight five, तो five divided by ten point eight five तो आपको यहाँ से मिल जाएगा फाइव की वैल्यू। फाइव की नहीं मिलेगी, कॉस फाइव मिलेगी, वो मुश्किल हो जाएगा आपके लिए, इसलिए कॉस फाइव अच्छा किया आपने निकाल लिया। कॉस फाइव को क्या बोलते हैं? पावर फैक्टर। कॉस फाइव को क्या बोलते हैं? पावर फैक्टर, ये याद रख लो, this is called power factor. ये आपका पावर फैक्टर हो गया, ये हमने कैलकुलेट कर लिया, ये पूछा भी आपको, आई भी हमने कैलकुलेट कर लिया, लेकिन मैं थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको और दूंगा, ठीक है। फाइव अपॉन टेन पॉइंट, ये लगभग वन बाई टू आ रहा है, ठीक है, लगभग वन बाई टू आ रहा है, लेकिन पूरा वन बाई टू नहीं है, ये पूरा one by one by two नहीं है, लेकिन ये कितना आता है, ये पॉइंट फोर सिक्स आता है, जीरो पॉइंट फोर सिक्स आता है, ठीक है। तो जो एंगल आपका फाई आएगा ना, मैं आपको बताऊं उसको कैसे लिखते हैं, आपको सिखाया मैंने, that will be equal to cos inverse, that will be equal to cos inverse point four six, ठीक है। और ये आपको बता देता हूं, अगर पॉइंट फाइव एग्जैक्ट आता, देखो पॉइंट फाइव एग्जैक्ट आता, थोड़ी सी ऐसे मैथमेटिक्स के बारे में आपको, पॉइंट फाइव एग्जैक्ट आता तो सिक्सटी डिग्री एंगल होता, पॉइंट फाइव एग्जैक्ट आता तो सिक्सटी डिग्री एंगल होता, लेकिन पॉइंट फाइव से ये थोड़ा कम है तो इसलिए सिक्सटी से थोड़ा एंगल बड़ा आएगा। तो मैं सपोज कर रहा हूं, ध्यान देना प्लीज, मैं इस एंगल को 65 डिग्री मान रहा हूं, ठीक है, आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट थोड़ा क्लियर करने के लिए 65 डिग्री मान रहा हूं। और यहां पे करंट लीड कर रही है, ये आपको समझ आता है लीड क्यों कर रही है, क्योंकि यहां पे आपका कैपेसिटर डोमिनेटिंग है। आपको कैसे पता चला कैपेसिटेंस डोमिनेटिंग है, क्योंकि एक्सी बड़ा है एक्सएल से, इसलिए जो फाई आपने निकाला वो कितना आया आपका, लगभग 65 डिग्री। मैंने आपको आइडिया से कैसे बताया आपको समझ आ गया होगा, मैं आपको एग्जैक्ट वैल्यू भी वैसे बता सकता हूँ, मैं एक सौ एग्जैक्ट वैल्यू भी बता देता हूँ, ठीक है। एग्जैक्ट वैल्यू आती है 63 डिग्री, 62.6 डिग्री, मैंने मान लो इसको 65 डिग्री मान लिया, ठीक है, आपने मान लिया है ये, ठीक है, इसलिए मैंने ये अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू लिखा है, इक्वल टू नहीं डाला मैंने यहाँ, ठीक है। तो ये आपकी इन्फॉर्मेशन आ गई, इसको प्लीज़ अपने पास नोट कर लो। देखो अब ये डायग्राम देखो, इसमें क्या किया है मैंने, मैंने वोल्टेज को 30 डिग्री एंगल दिया हुआ है आपको क्वेश्चन के अंदर, गिवन था 141 sine omega t plus 30 degree, तो प्लस 30 डिग्री बना दिया कि वोल्टेज इधर है भाई, ठीक है, हैं ये सारी साइन वेव्स, लेकिन फेजर से ज़्यादा अच्छे से समझ आता है। फिर उसके बाद करंट मेरे को मालूम चला, अभी मैंने पता लगाया कि करंट और वोल्टेज के बीच का एंगल 65 डिग्री हमने निकाला, वो करंट का एंगल नहीं था, वो करंट और वोल्टेज के बीच का एंगल था, वो निकाल दिया, ठीक है। अब ये कहाँ बनाया मैंने, एंटी क्लॉकवाइज बनाया मैंने, वोल्टेज से मैं कैसे चलाऊं, एंटी क्लॉकवाइज, क्यों, क्योंकि प्लस क्योंकि आपका लीडिंग है, ये लीडिंग है, करंट लीडिंग है। कैसे पता चला आपको लीडिंग है? लीडिंग आपको कैसे पता चला लीडिंग है? लीडिंग ऐसे पता चला क्योंकि ये सर्किट में एक्सी बड़ा है, ठीक है। तो इसलिए अब मैं IT लिख रहा हूं, अब मैं लिख सकता हूं IT. मैं पहले लिखने लगा था, मैं तब गलत था क्योंकि मुझे एंगल तो पता नहीं था, तो मैं कैसे लिखता। तो आ गया 9.22, इसकी आरएमएस वैल्यू हमने निकाली थी, जिसको रूट टू से मल्टीप्लाई करो तो I am हो जाता है, रूट टू से मल्टीप्लाई करो तो I am हो जाता है। फिर, फिर ये आ गया, इसकी जो वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं है, ऐसे रख रहा हूं इसको। साइन ओमेगा सेम होता है, ओमेगा करंट और वोल्टेज का कभी डिफरेंट नहीं हो सकता। ओमेगा टी, ध्यान देना please, omega T plus 95 degree. Current का अपना एंगल कितना है? 95 डिग्री, ये एंगल है ना टोटल ओरिजिन से, जीरो डिग्री लाइन से। वोल्टेज का एंगल कितना है? 30 डिग्री। दोनों के बीच का एंगल कितना है? विच इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, दोनों के बीच का एंगल इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये याद रखना। तो ये आ गया, और पावर फैक्टर मैं निकाल चुका हूं पहले ही, ठीक है, ये भी मैंने आपको बता दिया। तो ये आपने निकाल लिया क्या? IT. IT देखो आपने कैसे निकाला, ये आपको समझना चाहिए यहां। फिर मैं एक और आपको टाइम डायग्राम में भी ये दोनों दिखाता हूं कि कैसे है ये गेम, ठीक है, ध्यान देना प्लीज, ध्यान देना। टाइम डायग्राम बना रहा हूं मैं, वोल्टेज और करंट दिखा रहा हूं आपको। नहीं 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 नहीं, वोल्टेज कहां है? प्लस थर्टी है ना, तो प्लस थर्टी है तो कहां है वोल्टेज? देखो प्लस थर्टी, दोनों प्लस हैं, तो ये आ गई वोल्टेज। देखो वोल्टेज बनाने जा रहा हूं मैं, वोल्टेज बना रहा हूं, वोल्टेज बना रहा हूं, वोल्टेज, ठीक है, क्योंकि वो 30 डिग्री शिफ्टेड है, क्वेश्चन में आपको 30 डिग्री शिफ्टेड है, तो ये आ गया आपका वोल्टेज आ गई। करंट कहां है? करंट इससे भी 65 डिग्री पीछे है, टोटल 95 है, टोटल 95 है। और मैं यहां बना रहा हूं, जरा ध्यान देना प्लीज, ये देखो, ये, ये आ गई आपकी करंट, इन दोनों के बीच का एंगल ये 65 डिग्री है। अब एग्जैक्ट नहीं बनता यहां पे, ठीक है। ये पीक, ये देखो ब्लू वाली, ये जो ये डार्क ब्लू है, नेवी ब्लू, ठीक है, वो जो है ये वाला मैं बता देता हूं आपको, ये करंट है जो, इसका पीक कितना है? 9.22, ये पीक 9.22 इंटू रूट टू, ये जो मैंने अभी बनाया, ठीक है। फिर ये वाला पीक कितना है? ये वाला पीक तो क्वेश्चन के अंदर ही गिवन था, 141 गिवन है, ठीक है। आरएमएस नहीं दिखाई देती टाइम डायग्राम में, आरएमएस बिल्कुल नहीं दिखाई देती टाइम डायग्राम में। ये मैंने आपको सबसे पहली चीज ये बताई कि ये है आपकी सारी कहानी। तीन वोल्टेजेस और हैं, तीन साइन वेव्स और हैं, पता कौन कौन? We, we R, V L और वी सी, वो भी यही है, वो मैं अभी भी बना सकता हूं, वो भी, भी बना सकता हूं, उनसे मैं उनकी, उनके एंगल्स कितने हैं वो मैं सब, हाँ उनकी वैल्यूज नहीं मुझे मालूम अभी, लेकिन मुझे उनकी साइन वेव कहाँ आएगी, कहाँ शिफ्टेड आएगी, वो सब मालूम है। जैसे मैं एक अभी आपको बना के दिखा देता हूं, बाकी हम बाद में बनाएंगे।
कि V T V R V R कहाँ होता है? क्या मालूम है वोल्टेज ऑफ़ रेजिस्टर के बारे में आपको? रेजिस्टर की वोल्टेज और रेजिस्टर की करंट आपस में इन फ़ेज़ होते हैं। रेजिस्टर की वोल्टेज और रेजिस्टर की करंट आपस में इन फ़ेज़ होते हैं। तो करंट मैंने बनाई हुई है ये। वोल्टेज बिल्कुल इसके साथ रेजिस्टर की वोल्टेज बनाई है रेड में मैंने। ये ये we are है। इसी तरह से हम बाकी दो भी बना सकते हैं। इंडक्टर की वोल्टेज, इंडक्टर की करंट से, करंट तो सबकी सेम है यही। ये वाली करंट है सबकी, चारों एलिमेंट्स की, चारों कौन, सोर्स की भी, रेजिस्टर की भी, इंडक्टर की भी, कैपेसिटर की भी। तो देखो कैसे बनाई है। इन फ़ेज़ का मतलब क्या है, देखो करंट और वोल्टेज आपस में, ये आपको क्लैरिटी आनी चाहिए यहाँ से। ये सब चीज़ें डिफ़िकल्ट हैं, I agree, ठीक है, थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग इतनी ईजी नहीं है डेवलप करनी इसकी, ठीक है, लेकिन ट्राई करोगे, इस मैं एक्सप्लेनेशन जितनी दे सकता हूँ मैं दे रहा हूँ आपको। ये इसमें ये वी क्या बना दिया, वी एल, ठीक है, अब वी आर बनाया, वी एल बनाना है अगर, तो इंडक्टर की वोल्टेज के बारे में क्या मालूम है, इंडक्टर की वोल्टेज इंडक्टर की करंट से 90 डिग्री लीड करती है, वो यहाँ से शुरू होगी और 90 डिग्री पीछे लीड है ना, ठीक है। कैपेसिटर की वोल्टेज कैपेसिटर की करंट से 90 डिग्री लैग करती है, तो वो यहाँ आएगी, 90 डिग्री का गैप आएगा उसमें, ठीक है, वो यहाँ से शुरू होगी। तो ऐसे चारों अगर मैं बना दूँगा तो वो आपको दिखेगा कुछ नहीं, इसलिए फायदा नहीं बनाने का, तो और ना कोई पूछेगा आपसे बनाने का। मैं सिर्फ कह रहा हूं कि आपके दिमाग में जरूर बैठा होना चाहिए कि what is going on, ठीक है। हाँ, यहां अगर कोई चाहता है बनाना इस फेजर डायग्राम में, वो तो वो ईजी है बनाना, वो एक्सपेक्टेड भी है, मैं बना के दूंगा आपको एंड में। पहले हम उनकी कैलकुलेशंस कर लेते हैं, let's see कि उनकी कैलकुलेशंस हम किस तरह से करेंगे, ठीक है। ये देखो हमने V R V L V C निकाल दिए, लेकिन ये सारी इनकी आर एम एस वैल्यू, सारी साइन वेव्स हैं ये, ये सब आर एम एस वैल्यूज निकाल ली। आपको पीक वैल्यू निकालनी इनकी आनी चाहिए। एंगल इनके बड़े इंटरेस्टिंग होते हैं, जो कॉन्सेप्ट से निकलते हैं वो आपको किसी कैलकुलेशन से नहीं निकलेंगे, वो कॉन्सेप्ट से निकलेंगे। कैलकुलेशन भी उनकी होती है बट आपको आपके सिलेबस में नहीं है कैलकुलेशन, वो कॉम्प्लेक्स नंबर्स को यूज करके होती है, अभी मैं आपको नहीं करवा रहा वो, ठीक है। तो यहाँ तक आपको ये बात समझ आनी चाहिए। मैंने we are निकाल लिया, मैंने वी एल भी निकाल लिया, मैंने वी सी भी निकाला, लेकिन ये आर एम एस वैल्यूज निकाली। अगर इनका एक्सप्रेशन निकालना हो साइन वाला, ये सारी साइन वेव्स हैं ये एक्चुअली मैंने अभी बना के भी बताई आपको, आइडिया दिया बना के, वी आर तो मैंने बना के भी दिया, बाकियों का भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये सब मैं अभी आपको बताऊंगा, इसके एक्सप्रेशंस किस तरह से निकालेंगे वो भी मैं आपको सिखाता हूँ। ये नोट कर लो। ये देखो, ये मैंने अब एक्सप्रेशंस भी लिख दिया आपको। एक्सप्रेशंस में देखो वी आर टी का क्या लिखा मैंने, ये आपको समझ आना चाहिए, सबको रूट टू से मल्टीप्लाई किया है क्योंकि मुझे वी एम चाहिए, मुझे इनकी पीक वैल्यू चाहिए, तो पीक वैल्यूज ये आ गई। फिर इनके एंगल्स के बारे में अगर बात करूं तो, अगर इनके एंगल्स के बारे में बात करूं तो क्या एंगल आएगा, रेजिस्टर की वोल्टेज और रेजिस्टर की करंट आपस में इन फेज। करंट का एंगल कितना था 95, इसलिए इसका भी 95 इन फेज, दोनों एक ही जगह से शुरू होंगे। जो वी एल टी है वो 90 डिग्री लीडिंग है, तो 90 डिग्री प्लस कर दो, मालूम होना चाहिए आपको किस में प्लस कर दो, करंट में, ये 90 डिग्री माइनस कर दो।
तो ये समझ आना चाहिए आपको, इसको नोट करके रखो अपने पास। अब देखो मैं इसकी फेजर डायग्राम आपको बताता हूँ, बिल्कुल नीट एंड क्लीन अच्छे से पूरी फेजर डायग्राम बना के दिखाता हूँ। आपके काम कौन सी कब आ जाएगी ये कोई नहीं कहा जा सकता, ठीक है। फेजर डायग्राम में हम किसी को भी रेफरेंस नहीं ले रहे अभी, नॉर्मली हम करंट वगैरह को रेफरेंस ले रहे थे, वोल्टेज को लेते, वैसे भी ले सकते हैं, लेकिन अभी मैं पहले क्या कर रहा हूँ, जर्नल बना के दिखाता हूँ कैसे कैसे बनेगा। सबसे पहली चीज बनाने जा रहा हूं मैं वोल्टेज, ये लो भाई वोल्टेज, ठीक है, थर्टी डिग्री एंगल, एंगल्स इसमें मेन इंपॉर्टेंट गेम खेलते हैं, जो गिवन था आपको, ये आपने निकाला नहीं, ये आपको गिवन था। आई सबसे इंपॉर्टेंट, आई निकलेगा, फिर आई से सब, आई की मदद से ही सब निकलते हैं। तो आई का एंगल कितना है खुद का, सिक्सटी, सिक्सटी फाइव है वोल्टेज और करंट के बीच में, वोल्ट अपना करंट का एंगल 95 प्लस 95, तो इसलिए, इसलिए करंट देखो कहां बनेगी, करंट सभी देखना जरा कैसे बनेगी, ये बन गई करंट, जिसका अपना एंगल यहां से 95 डिग्री लिख सकते हो आप, गंद बड़ा पड़ जाना इसलिए मैं ज़्यादा नहीं लिखूंगा चीज़ें, ठीक है। लेकिन ये एंगल जो सबसे इंपॉर्टेंट एंगल है, ठीक है, कितना है वो 65 डिग्री, वोल्टेज और करंट के बीच का एंगल, that is important. मुझे नहीं ना वोल्टेज का एंगल इंपॉर्टेंट होता है ना करंट का एंगल इंपॉर्टेंट होता है, इंपॉर्टेंट होता है करंट और वोल्टेज के बीच का angle which plays a role, which plays a role, ठीक है। तो यहां पे क्या आ जाएगा इसका एंगल, ये मैं नहीं लिख रहा, आप लिखो, आप लिखो, ठीक है, आप लिखो, आप लिखो ये सारे एंगल। मैंने करंट बना दी, मैंने पहले भी बना के दी थी, लेकिन अब मैं नई चीजें क्या बनाने जा रहा हूं, मैं बनाने जा रहा हूं सबसे पहले we are, ये ले भाई we are, बिल्कुल करंट के साथ, इन फेज करंट के साथ। वी एल, वी एल, ये देख वी एल कहां आएगा देखना, 90 degree leading to current, 90 degree leading to current, ये 90 डिग्री। एंगल टोटल कितना बना वो मैंने लिखा था 185 डिग्री। अब देख लो ये 5 डिग्री बचा ना, 180 तो यहां तक होता है, पता है आपको, पता चलना चाहिए अब आपको। ये बनाया कौन हमने, वी एल, वी सी बिल्कुल इससे उल्टा होता है, आपको बताया था मैंने पहले भी। दूसरा कॉन्सेप्ट ये कि आई से लैगिंग, 90 लैगिंग, ऐसा, ये आ गया आपका वी सी, ये एंगल 5 डिग्री, हमने निकाला भी 5 डिग्री इसका, ठीक है, ये 185, ये इसकी कंप्लीट फेजर डायग्राम आ गई। लास्ट बात इधर मैं जो भूल गया अभी तक आपको बताना, that is average power, मैंने पूछा था वहां, एवरेज ओब्लिक एक्टिव पावर भी बोलते हैं, याद रखना please, average oblique active power भी बोलते हैं इसको, जिसके यूनिट्स होते हैं वॉट्स, वो होता है वी आर एम एस लिख दिया। I R M S लिख दिया। Cos phi point four six निकाला था आपने। इसकी कैलकुलेशन करो, आपका रिज़ल्ट आ गया। आंसर वॉट्स में लिखना, यूनिट्स हैं इसके watts. This is the interesting part. पूरा क्वेश्चन आपको खत्म करवा दिया। इसमें काफी कुछ था सीखने वाला, इसलिए अच्छे से नोट करके रखना अपने पास। Thank you very much.